Hello everyone, welcome to my kitchen. आपके इंडियन अरोमा में बहुत बहुत स्वागत है। और जैसे कि आपको पता ही है कि holi आ रही है, बस उसी की प्रिपरेशन में हम लोग लगे हुए हैं, थोड़ा कुछ कर रहे हैं उसी के लिए। तो ये जो अब तीन चार एपिसोड्स आने वाले हैं इंडियन अरोमा के, उसमें हम holi की तैयारी करेंगे। holi एक ऐसा त्यौहार है जिसमें सब लोग मिलते हैं, आपस में मिलते जुलते हैं और उसी तरीके से त्यौहार मनाया जाता है। तो उसमें स्पेशली होता ही है कि कुछ हम स्पेशल कुछ कुछ बनाएं, है ना। तो बस चलिए आज मेरे साथ चलिए किचन में और हम कुछ नया बनाते हैं, holi की शुरुआत करते हैं। और आप भी उन रेसिपीज़ को बनाइए। मैंने कोशिश की है कि बहुत इजी वे में मैं उन रेसिपीज़ को बनाऊं जो कि आप लोग सब मिलके बना सकें और फिर हम holi को एंजॉय करें। तो चलिए फिर किचन में चलते हैं और बनाते हैं कुछ नया।
तो चलिए फिर आज recipe जो हम बनाने जा रहे हैं वो बहुत डिमांड पर recipe है। मेरे को कुछ लोगों ने बोला कि हमें दिल्ली का मशहूर जो हल्दीराम का dhokla है उस टाइप की recipe चाहिए, बिल्कुल उसी टेस्ट की, और हमारे को इंस्टेंट recipe चाहिए जो कि हम holi पे उसे फटाफट बना सकें। तो चलिए फिर मेरे साथ बने रहिए। इस recipe को बिल्कुल हम ऑथेंटिक स्टाइल से बना रहे हैं जिसके अंदर आपको टेस्ट बिल्कुल वही मार्केट वाला हल्दीराम वाला आएगा। तो और मैं इसके साथ बहुत सारे टिप्स हैं जो आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, तो लास्ट तक मेरे साथ बने रहिए। इसके लिए मैंने एक cup besan ले लिया, जो आपके घर में besan हो उसमें मैंने डेढ़ tbsp जो है sooji डाल दी थी और एक चम्मच मैं इसके अंदर नमक डाल रही हूँ। और उसके बाद मैं इसके अंदर डाल दूँगी haldi. haldi से कलर बहुत बढ़िया आता है, तो haldi तो आपको इसके अंदर डालनी ही है, तो वो आप डाल दें। और उसके बाद अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ citric acid. मैंने वन फोर टीस्पून citric acid लिया है, आप उसका यूज़ ज़रूर करें। और यहाँ उसके बाद अब मैं डाल रही हूँ चीनी। चीनी तीन से चार टीस्पून मैंने चीनी ले ली है। और अब मैं इसके अंदर डाल, डाल रही हूँ green chilly paste. ये डालना बहुत ज़रूरी है, तो बस ये डाल दीजिए। और मैं आपसे कह रही थी कि आपको citric acid इसमें डालना ज़रूरी है। जी हाँ, अगर आप मार्केट जैसा टेस्ट चाहते हैं तो आपको citric acid डालना पड़ेगा। अब सबसे बड़ी जो टिप है मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वो ये है कि आपने जितना besan लिया है आप उसी कप में पानी डालिए और उतना ही पानी आपको अपने besan के में डालना ही डालना है अगर आप परफेक्ट डोसा, dhokla चाहते हैं तो। तो ये देखिए मैंने पानी डालना शुरू कर दिया है। धीरे धीरे मैं इसके अंदर पानी डाल रही हूँ, आ, क्योंकि इसलिए धीरे धीरे डाल रही हूँ कि besan अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अगर इकट्ठा डाल देंगे तो उसमें लम्स बनने के जो हैं चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। तो धीरे धीरे डालिए और उसको मिक्स करते जाइए जैसे मैं कर रही हूँ, और साइड से स्क्रेप कर दीजिए। अभी आप देखेंगे अब मैंने दो pinches इसके अंदर, दो से तीन पिंच सोडा डालना है, baking soda, which is very important, तो वो आप इसके अंदर डाल दीजिए। और आप देख सकते हैं कि अभी जो मेरा बैटर है वो बहुत ज़्यादा थिन है। कोई बात नहीं, इसको हम थोड़ी देर रख देते हैं रेस्टिंग के लिए, दस, पाँच से दस मिनट। और इधर मैं जो मेरे पास स्टील की थाली थी उसको ग्रीस कर रही हूँ। आपके पास कोई केक का मोल्ड हो आप उसको भी ले सकते हैं, उसको अच्छे से ग्रीस कर लीजिए बस। तो जैसे मैं ग्रीस कर रही हूँ आप ग्रीस कर लें। अब दस मिनट बाद आप देख सकते हैं कि मेरा जो बैटर है मुझे लगा इसमें थोड़े से भी लम्स हैं, तो मैंने बहुत अच्छे से उसको मिक्स कर लिया है। और अब मैं इसके अंदर डालने जा रही हूँ eno.
फ्रूट सॉल्ट जो होता है आप वो डालें। आप, मैंने एक चम्मच eno डाला है। अगर आपके पास सैशे है तो एक पूरा सैशे आप उसके अंदर डाल दीजिए जो वहाँ पर मिलते हैं, आप वो डाल दें और इसको बहुत अच्छे से मिक्स करें। अब क्या होगा कि जब इसको मिक्स करेंगे तो हमारा बैटर इतना थिन था पहले, वो देखिए कैसे थिक होना शुरू हो गया। यही कंसिस्टेंसी हमारे को इसकी चाहिए। तो बस अब इसके अंदर मैं अपनी थाली के अंदर इसको पोर कर रही हूँ। आप अगर मोल्ड का यूज़ कर रहे हैं केक टिन का तो आप उसको इसके अंदर डाल दीजिए। और बस उसके बाद मेरे पास स्टीमर था जिसमें मैंने पानी उबलने रख दिया था। आप भी कढ़ाई का यूज़ करें या पॉट का यूज़ करें और उसमें कम से कम दो से तीन इंच जो है वो पानी डालें और कोई भी स्टैंड या कटोरी नीचे लगाकर और अपना अपना मोल्ड उसके अंदर रख दें। और देखिए अब ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये एक इंपॉर्टेंट टिप है जो मैं आपके संग शेयर कर रही हूँ कि अपने लिड को किसी भी किचन टॉवल से, क्लीन वाले किचन टॉवल से कवर करके इसके अंदर रखें। हम डायरेक्ट रख देते हैं तो क्या होता है कि उसमें स्टीम जितने भी बनती है वो हमारे ढोकले पर गिर जाती है, ऊपर से बड़ा वाटरी हो जाता है। और देखिए पंद्रह मिनट बाद कितना बढ़िया dhokla बन के आपका तैयार हो गया है। और इधर हम अपने ingredients तड़के के देख सकते हैं। यहाँ पर मेरे पास हींग है, curry patta है, थोड़ी सी सरसों है, इसके अंदर भी मैंने चीनी, नमक, पानी, तेल इन सब का यूज़ किया है। और थोड़ी सी मेरे पास जो हरी मिर्चें हैं उनको मैंने स्लिट करके रखा हुआ है, बीच में स्लिट कर दिया है। और अब मैंने एक पैन ले लिया है। पैन के अंदर मैंने दो tbsp oil डाल दिया है। कोई सा भी oil डाल सकते हैं, प्लीज़ मस्टर्ड को oil मत डालिए। और बस उसके बाद मैंने वन फोर टी स्पून इसके अंदर हींग डाल दिया है। और बस हींग डालने के बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ सरसों। और यहाँ मैंने ब्लैक मस्टर्ड सीड्स का सीड्स का यूज़ किया है। आप इसी का यूज़ करें, आप राई का यूज़ ना करें वरना टेस्ट डिफरेंट आ जाता है। ब्लैक जो मस्टर्ड सीड्स होते हैं उन्हीं को यूज़ करें। और जब वो स्प्लेटर करना शुरू कर देंगे तो अब हम इसके अंदर स्लिटेड ग्रीन चिलीज़ डाल देंगे। यहाँ मैंने चिलीज़ डाल दी हैं और इनको हल्का सा फ्राई कर लेंगे। इससे क्या होगा कि इसका फ्लेवर इसके अंदर आ जाएगा और मिर्ची की जो तेज़ी है वो कम हो जाती है। और उसके बाद हम इसके अंदर डाल देंगे curry patta. करी पत्ते से टेस्ट बहुत बढ़िया आता है तो आप इसके अंदर curry patta डाल दीजिए और curry patta डाल के भी इसको दो मिनट सौते कर लीजिए। अब मैंने यहाँ डेढ़ से दो कप पानी का यूज़ किया है क्योंकि मुझे थोड़ा सा जो है वाटरी जो होता है ना, थोड़ा सा गीला गीला वो वाला पसंद है। आप चाहें तो पानी का कम भी यूज़ कर सकते हैं। बस उसके बाद आप डालिए इसमें तीन से चार टीस्पून शुगर या to taste. और उसके बाद मैं इसके अंदर डाल रही हूँ citric acid. Citric acid मैं इसलिए कहती हूँ क्योंकि अगर आपको मार्केट स्टाइल चाहिए ना तो आपको citric acid का यूज़ करना ही पड़ेगा। लोग यहाँ lemon भी डाल देते हैं तो आप lemon भी डाल सकते हैं। और उसके बाद मैंने इसके अंदर डाल दिया salt to taste बस। और उसके बाद जो और तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि अब हमारा तड़का भी तैयार है और हमारा dhokla भी तैयार है। तो अब इन दोनों को बिल्कुल ठंडा होना ज़रूरी है, तो वो आप चेक कर लें। और उसके बाद आप थोड़ा सा tarka water जो है अपने ढोकले के ऊपर डालें जो आपका dhokla बनके तैयार हुआ है। और उसके बाद कोई भी तेज़ नाइफ़ लेकर उसको नीचे तक बहुत अच्छे से शार्प नाइफ़ लें और नीचे तक अपने ढोकले को जिस भी शेप में आप काटना चाहते हैं आप काट लें, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद आपका जो बचा हुआ tarka water है वो इसके ऊपर डालें, तो इससे होगा क्या कि tarka water नीचे तक स्वीप कर जाएगा और आपका जो dhokla है उसकी जाली एकदम आपको दिखने लगेगी और बहुत बढ़िया dhokla बन के आपका तैयार हो जाएगा। और बस उसके बाद मैंने इसके अंदर अपना फ्रेश corriander डाल दिया था और ऊपर से डाल दिया थोड़ा सा नारियल, घिसा हुआ नारियल डाल दिया। आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, ना डालें। और ये देखिए कितना बढ़िया dhokla बन के तैयार हो गया है, बिल्कुल authentic Haldiram style tasty instant dhokla within fifteen minutes आपका बन के तैयार हो जाता है। तो अगर आपको लगे holi का दिन है, आपने कुछ ज़्यादा प्रिपरेशन नहीं की और मेहमान आए तो झटपट इसे बनाइए और अपने फ्रेंड्स को खिलाइए, फैमिली को खिलाइए और उनसे वाहवाही लीजिए और त्यौहार का मज़ा दुगना कीजिए।
तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए तो मिलते हैं एक फिर नए वीडियो के साथ आपसे, और तब तक के लिए एंजॉय कीजिए, holi का मज़ा लीजिए। चलिए फिर।